Welcome to our channel Indian mom care. मैं हूं ऐश्वर्या। तो साल का सबसे पहला चंद्र ग्रहण लगने वाला है जो कि 10 जनवरी को लगने वाला है। इसका समय क्या है, सूतक काल क्या है, ये ग्रहण कहाँ कहाँ दिखने वाला है और गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानियां रखनी है, क्या कर सकती हैं वो, क्या नहीं करना चाहिए उनको, ये सारी बातें मैं बताऊंगी। साथ ही ये भी बताऊंगी कि इस साल कौन-कौन से दिन, यानी क्या तारीख है इस साल ग्रहण लगने के, कितने ग्रहण लगने वाले हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर देंगे देखने के बाद और कमेंट ज़रूर करेंगे अगर कुछ पूछना हो तो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। खास बात ये है कि साल 2020 में पहला सूर्य ग्रहण 21 जून को लगेगा और पहला चंद्र ग्रहण 10 जनवरी 2020 को लगने वाला है। 2020 में कुल छः ग्रहण लगेंगे, जिनमें से तीन चंद्र ग्रहण होंगे और दो सूर्य ग्रहण होंगे। इन्हीं में से पहला ग्रहण लगने वाला है चंद्र ग्रहण, जो कि 10 जनवरी के रात दस बज के सैंतीस मिनट से 11 जनवरी के रात दो बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। यह ग्रहण भारत के साथ साथ अफ्रीका, एशिया, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में देखा जाएगा। इसका सूतक काल ग्रहण लगने से 9 घंटा पहले यानी 10 जनवरी को एक बज के दोपहर से उनचालीस मिनट से शुरू हो जाएगा, यानी सूतक काल दोपहर के एक बज के उनचालीस मिनट से शुरू हो जाएगा। सूतक काल वह काल होता है जिसमें कि आप कोई भी शुभ कार्य नहीं कर सकते हो, कोई भी नया कार्य आपको शुरू करना हो वो नहीं कर सकते हो। ऐसा मानना चाहे माना जाता है कि ये सूतक काल एक अशुभ काल होता है जिसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जा सकता है। नॉर्मली ग्रहण के दिन सारे लोगों को सावधानियां रखनी चाहिए, जैसे कि ग्रहण के दौरान खाना पीना नहीं चाहिए, ग्रहण के दौरान ऐसी कुछ चीज़ें नहीं करनी चाहिए जैसे कि उन पे ग्रहण का असर पड़े। आम लोगों को भी ग्रहण खुले आंखों से नहीं देखना चाहिए, लेकिन ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को खासकर सावधानियां रखने की ज़रूरत होती है। वो क्या सावधानियां हैं, चलिए आइए जानते हैं। ऐसा माना जाता है कि ग्रहण के समय आकाश मंडल से दूषित किरणों का प्रवाह होता है, जो कि एक गर्भवती महिलाओं को और उसके होने वाले बच्चों को बीमार कर सकता है। ग्रहण के दिन क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए, जैसे कि आपको यात्रा नहीं करना चाहिए, ग्रहण के समय हंसी मजाक नहीं करना चाहिए, ग्रहण को खुले आंखों से या गर्भवती स्त्री को देखना नहीं चाहिए, ग्रहण को रोशनी में उसकी नहीं जाना चाहिए। ग्रहण के समय आपको कुछ खाना पीना नहीं चाहिए। हालांकि ये ग्रहण जो है रात के 10 बजे के बाद से लग रहा है, तो उस वक्त आप ये सुनिश्चित कर लें कि आप 10 बजे से पहले खा लें। अगर आपको फिर भूख लगती है तो दूध वगैरह या पानी वगैरह पी सकती हैं, बट भूख अगर बहुत ज़्यादा तेज़ लग गई है तो फल वगैरह उस दौरान आप खा सकती हैं।
ग्रहण के समय दूषित तरंगे आकाश से निकलती हैं, जो कि मानसिक और शारीरिक रूप से आपके बच्चे को कमज़ोर कर सकती है। ग्रहण के समय काटना, सिलना नहीं चाहिए, ना ही मालिश करनी चाहिए। कहा जाता है कि मालिश करने से बच्चे को त्वचा संबंधित बीमारी हो सकती है। ग्रहण के समय नेगेटिव शक्तियों का प्रकोप बढ़ जाता है। ग्रहण के दौरान गुस्सा नहीं करना चाहिए, कुछ पढ़ना लिखना नहीं चाहिए, कोई भी नया कार्य नहीं करना चाहिए। उस वक्त आपको मोबाइल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि मोबाइल से निकलने वाला रेडिएशन आपके बच्चे को नुकसान कर सकता है। हो सके तो ग्रहण के समय उपवास करें या फलाहार करें। ग्रहण शुरू होने से पहले आपको एक तुलसी पत्ता अपने मुंह में रख लेना है और एक गंगाजल के एक चम्मच आपको अपने मुंह में पी लेना है। ग्रहण के समय आपको कोई बाग बगीचों को नहीं लगाना है, ना ही आपको पृथ्वी को खोदना है, ना ही कोई जीव जंतु को मारना है। जीव जंतु कहने का मतलब ये है जैसे कि ज़मीन पे चल रही चींटियाँ या फिर मच्छर या फिर ऐसे कीड़े मकोड़े जो कि हमारे से अनजाने में मर जाते हैं, हमें पता नहीं चलता है, तो वो सारी चीज़ों को करने से आप बचें। हो सके तो पूरे ग्रहण के दौरान आपको कोई ऐसी चीज़ें नहीं करनी है जिससे कि आपके और या आपके बच्चे पर इसका असर देखने को मिले। हो सके तो उस समय आप आराम करें। रात का ग्रहण लग रहा है तो आप पति पत्नी को जो है उस वक्त संबंध नहीं बनाना है। ग्रहण के रोशनी में नहीं जाना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो अपने शरीर को पूरी तरह से ढक ले कपड़ों से, उसके बाद आप निकले, अपने सर को ढक लें जिससे कि रोशनी आपके ऊपर या आपके शरीर पर ना पड़े डायरेक्टली। इसी के बाद पांच और ग्रहण आपको देखने को मिलेंगे जो कि 5 जून 2020, 5 जुलाई 2020, 30 नवंबर 2020, 21 जून 2020, 14 दिसंबर 2020 को देखने को मिल सकता है। इन ग्रहण के दौरान भी आपको यही सारी सावधानियां बरतनी पड़ेगी। ग्रहण समाप्त होने के बाद दान करना काफ़ी अच्छा माना जाता है। या तो आप किसी गरीब को या पंडित को आप दान कर सकती हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दें।